जहां एक तरफ पूरे देश में चुनावी नतीजों को लेकर इंतजार किया जा रहा है, वहीं उत्तर प्रदेश का एक ऐसा भी गांव है जहां पर लोग चुनावी नतीजे नहीं चाहते हैं। उन्हें लगता है कि अगर इस बार भी narendra modi प्रधानमंत्री बनते हैं तो उन्हें गांव छोड़कर जाना पड़ेगा। जी हां, दरअसल यह सोच है bulandcity के गांव nayabans की, जहां कभी hindu Muslim भाई भाई हुआ करते थे, जहां पर अजान और आरती एक साथ सुनाई देती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। कई Muslim आतंकित है और उनका कहना है कि बीते दो सालों में hindu Muslim समुदाय के बीच ध्रुवीकरण इतना बढ़ गया है कि गांव से लोग स्थानांतरण की बात सोच रहे हैं। वहीं चार हजार से अधिक की आबादी वाले nayabans गांव में करीब चार सौ Muslim रहते हैं और उनकी सोच है कि अगर bjp दूसरी बार जीतती है और narendra modi PM बनते हैं तो गांव में तनाव और बढ़ेगा। मुसलमानों का मानना है कि पहले गांव का ऐसा माहौल नहीं था। hindu Muslim अच्छे बुरे वक्त में एक दूसरे का साथ निभाते थे, लेकिन योगी और मोदी ने सब गड़बड़ कर दिया, जिसकी वजह से बीते दो सालों में गांव से करीब एक दर्जन Muslim परिवार घर छोड़कर चला गया। गौरतलब है कि पिछले साल bulandcity के इसी इलाके में हिंदुओं ने शिकायत की थी कि उन्होंने कुछ मुस्लिमों को गाय काटते देखा है। इसके बाद गुस्साई भीड़ ने एक पुलिस अफसर की हत्या तक कर दी थी। इस घटना को गुजरे पाँच महीने हो गए, लेकिन यहाँ के लोग आज तक इससे उबर नहीं पाए हैं। कुछ मुसलमानों का कहना है कि योगी की सरकार बनने के बाद कट्टर hindu अधिक अधिकार जताने लगे हैं।